हे गाईज वेल्गाम बैक मैं टूप चैनल लली देवांगन में आप सभी का स्वागत एक और नाए वीडियो में तो गाईज अभी मैं पहुंच चुका हूँ कचारगड गुफा कचारगड जो गुफा है डुंगरगड से लगभग 20 किलोमेटर की डिस्टेंस पर है आप अगर आएंगे तो सबसे पहले डुंगरगड डुंगरगड के बाद और दो तिन गाउं मिलेगा उसके बाद आपको दर्रे कसा आएगा जो दर्रे कसा जो पढ़ता है महाराश्टर पहले के घूबरगा उपढ़ाश्टर में पढ़ता है दर्रे कसा अगे आएंगे तो आपको एक चौक मिलेगा और चौफ से आपको राइट लेन पड़े अगर आप ढ़्यापोर हैं तो अगर आप गोंध्या से आथेयं थो आपको लें लेना पड़ेगा और जो है चौक स को दिखाएंगे कि यहाँ पर मेला के टाइमिंग में और अभी मैं हैं आपको कुछे दे सकते हैं यह हैं इंट्री गेट है हाँ से लगभा एक किलमटर जो है कचारगर गुफा है अभी तो उसे इंट्री गेट में हम प्रवेश किये हैं चले अब आगे बढ़ते हैं आते ही में बोट पर यहाँ पर नाम लिखा हुआ है मा काली कंकाली तो यह सामने आप लोगको नजर आ रहा होगा यह माता जी का मंदीर है और जो गुफा है वो सामने में आप लोगको जो पहाड़ है वो नजर आ रहा होगा तो वहाँ पर आपन चलेंगे तो सबसे पहले माता जी इखाया का दर्शन और करेंगे फिर आगे मड़ेंगे तो अभ है पहुंच चुके मातर जी के पस में आप देख सकते हैं यहां पे लिखा हुआ है दाई काली Cel backgrounds आ तो यह देखे मातर जी आप सकते हैं मांग पुनिम ने तो यहांपे होता है अब यहां आ सकते हैं यहां पर सूंदर अगर है तो आगे बढंगे और आप लोगों को दिखलाएंगे में जो बूफा है वो सामने में है और वहाँ पे बगवान सिव जी का मंदिर भी है तो उसको भी आप लोगों को दिखलाएंगे यहाँ पे जो है आसपास के लोग है जो है काम करने के लिए यहाँ पे पहुंचे हुए हैं देख सकते हैं यह द यहां पर बिल्कुल विजिट करिए गया, यहां से जो है गुफा नजर आने लग गया है, आप लोगों को नजर नहीं आ रहा होगा, मैं जूम करके दिखलाता हूं, तो यह देखिए, यह है गुफा है, और यहां पर रास्ते बने हुए हैं, तो रास्ते से आपन चलेंगे, उसके पहले यहां पर कुछ चोटे बड़े ऐसा करके मंदीर है, उसको आप लोगों को देख लाएंगे, तो यहां पर देखिए, फोटोग रखे जा रहा हैं, भाई लोग आप देख सकते हैं, तो यह देखिए, भाई लोग राजननगाउं से आए हुए हैं, जैसा जैसे यहां से अब सबसे पहले यहां पर आप चलेंगे उसके बाद इस तरफ के एरिया में अपन चलेंगे भाई साब लोग उपर गए हुए थे यहाँ पर देख सकते हैं छोटा सा वाटरफॉल बन रहा है और यह सिल्धी बना हुआ तो सिल्धी से अपन उपर चढ़ेंगे तो यह देखिए लोग जो है उपर से यहाँ पर निचे की तरह पा रहा है उपर भी अपन चलेंगे सबसे पहले यहाँ पर चलते हैं एक छोटा सा गुपा है यह देखिए यह देवी देवता है तो आप भी हमारे वीडियो के माध्याम से घर बठेंगे तरसंग करें अब यहाँ पर देवी है यह देवता है इसके बारे में मुझे कोई आड़े नहीं है यहाँ पर बहुत सारे जो है 300 लगर रखे हुए है जय भगवान चलिए बहार निकलते हैं यहाँ पर है अंधेरा और आप लोगों को अच्छे से नजर नहीं आ रहा होगा पिशे मैं आप लोगों को देखला और छालिए उपर चलते हैं और आप लोगों को देखलाते हैं यह देखे यहाँ पर देख सकते हैं ती सुल having हैं उपला लॉलोग पांगे अब आगे दिखलाते हैं और यहां पे भी लोग जो है पहुंचे हुए हैं तो पहुंच चुके हैं पास में यह देखेंD से हम लोग चड़े हुए हैं अब आगे बढ़ते हैं और देख सकते हैं यह है गुफा में जो गुफा है वो आगे में है वो सेट है एरिया में और आप लोगों को दिखलाएंगे अभी भी धोड़ा पहुंच जो है भीरबार तो है ही यहाँ पर लेकिन जैसे कि मेला के टाइ है भीया यह है अंद्योंता यहाँ पर तो यहीं पर होता है जैसे कि फरवरी के महने में गार आप आते हैं तो इसी की नाम से यहाँ पर फूजा होता है और साथ में मेला कायो जैन भी होता है अगे देखें त्री सुलवर भी रखे हुए है कर दो है कि है जले अब इस वाली जगह को आपन देख लिया अब में चलते हैं जो मैन मुका न इस टेयरा हैं तो यह देख सकते हैं वहुत खूसुरत लग stores को अपकर सकते हैं आप लोगों को जो है दढशन कर कैमेरे में नजर नहीं आ रहा होगा आप लोगों को लेकिन मुझे यहां से जो है नजर आ रहा है और देख सकते हैं इसी को मैं आप लोगों को ऊपर से जो है दिख लाये हुआ था बहुत सुंदर लग रहे हैं यहां पर एक सामने में जर्ना भी है तो जर्ना को भी आप जो भución करें यहां तो लोग आना जाना नहीं करते हैं क्योंकि इस राप जाने का रास्ता नहीं बना और देखें बड़ा बड़ा पत्थर यहां आप देखें अखिए देखो लोग यहां पे फोटोग्रक हिचा रहा है कैसा लग रहा यह जगह है बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं तो जर्ना के पास पहुंच चुके हैं और यहाँ पर देख सकते हैं जो है सब लोग आये हुए हैं जर्ना को ही देख रहे हैं चोटा सा जर्ना है जाता है बड़ा तो नहीं है यह देखिए इसी जर्णा के बारे में आप लोगों को बता रहा था छोटा सा जर्णा है पिछाता है बड़ा नहीं है लेकिन बहुंभा सुंदर है तो आप लोगामेंन कर सकते हैं कि कैसा आप लोगों को लग रहा है ये देखे और यहाँपे सब लोग जो फोटो गरहां खिचा रहा है अगर आप आते हैं तो खोड़ा सा हिसाब से यहाँपे रूपकर फोटो गरहां खिचा सकते हैं और अभी जो में गुफा है ना वो आगे में है अपन उस सरफ अपन चलेंगे यह पगड़नी गया हुआ है इसी रास्ते से अपन चलेंगे चलें आगे बढ़ते हैं यह देखें पानी सरफ जैसे जैसे पानी ज्याजा गिरता होगा तो यह पर वटर लेबल बढ़ता होगा ने देखोव पानी सरफ जा रहा है ऐसे तो नजर महीं आता है इस पानी कहीं महीं जा रहा है चलिए यह वाला रास्ता है यहाँ पर जो देव इससल है गोड समाज द्वारा स्थापित है किया हुआ यहाँ पर बुड़ा महादेव है तो इसी के नाम से यहाँ पर गोड समाज के द्वारा यहाँ पर हर साल जो है मागपुनीमा में मेला का एवजन होता है तो आप आते हो ना तो फ़वरी के महने में ही आप आ सकते हैं यहां पर मिला होता है और काफी भीड देखने को यहां पर मिलता है इस टाइम जब मैं आया हो ना तो वसे है लेकिन जैसे कि मिला क्या पिक्छा यहां पर कम ही है अपन जो है पहुँच चुके हैं नज्जिक में और यहां से भी जो है टुटा फूटा जो है सिड़ी जो है स्टार्ट हो जाता है क्योंकि जो है बारिस की वज़त से जो है खराब हो चुके हैं तो सब लोग जढशन करके यहाँ पर आ रहे हैं और आप लोगों को दिख लाते हैं यह देखिए तो यह जो शिरी बना हुआ है पुरा टूटा हुआ है अभी यहाँ पर महिला, पूरूस सभी लोग यहाँ पहुंचे हुए हैं चोटे-चोटे बच्चे लोग को लेकर भी यहाँ पर आये हुए हैं सब दर्सन करने के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को दिखलाते हैं यह देखिये आप लोगों को जो है यह इसी तरब से हम लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं मेंगूफा के पास में फानली हम लोग जो है मेन गूफा के पास में पहुंच चुके हैं और यहां पे आप लोगों को जा कर दिखलाते हैं अगर आप लोगों को नजर पा रहा होगा तो यहां पे बहुं सारे जो है ना मदुमक्ही के चाते हैं वो बने ऊपर में यह देखिए देख सकते हैं बहुं सारे हैं मदुमक्ही क आपके शली पास जाकर आप लोगोदिक लाते हैं यह देखिए सब लोग आ रहे हैं धरसन करके यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं अधर अपन चलते हैं इस गुफा के अंदर यह देखिए नुकिले नुकिले पत्थर है यहाँ पर और वहां पर हम लोग ने जूते चपल निकाल दिया है फिर इसके बाद इसके अंदर अपन चलेंगे यह देखो कैमरे में आप लोगो नजर आ रहा होगा कि नहीं आ रहा होगा यहां पर बहुत सारे जो है चमकादर जो है फूल रहे हैं यहां पर तो गुफा के अंदर आ चुके हैं कुछ भाई लोग जो है अंदर की तरफ गए हुए थे चले आभे बढ़ते हैं यहां पर भी है बुढ़ा महादे आप लोग को दिखलाते हैं और आप भी हमारे वीडियो के माते हमसे दर्शन कर सकते हैं यहां पर मसला पानी पहाते है लेकिन अभी इस वक्ते जो है पानी कम है यह देखिए और यह देखिए गुफ़ा को बहुत बड़ा गुफ़ा है और उस वाले गुफ़ा में आप लोग को लेकर गया था ना इससे छोटा है और यहां का जो गुफ़ा है बहुत बड़ा है उधर भी देख सकते हैं रास्ता बना हुए लेकिन इधर जो है कायोगर जमा है पने जो चार बज तक रहता है चार बजे के बाद किसी को इस कुफ़ा के अंदर आने नहीं देता है महला में गेड़ से आने नहीं देता किसी को तो आप लोगों को दर्शन कराया हूं मैं बुढ़ा महादेव जीग का तो देख सकते और आप भी हमारी व्दो के मांधम से गर बठे दर्शन कर सकते हैं देख सकते हैं और यहां पर बड़े-बड़े पत्थर जो है आपकों को नजर आर होगा और यहां पर देखें यह पानी है अभी पानी करम हो चुका है यह देखें बहुत बड़ा अधर है बहुत सारे मदू मखी के छाते चले यहां पर कबूतर भी ऐसा लगता है कबुतर का आवाज आ रहा है और चमकादड का भी जो है आवाजे आ रहा है यहां पर उपर से पानी रिष्टे रिष्टे हुए नीचे की तरफ आ रहा है इधर भी दिखला देते हु मैं आप लोगों को तो आप लोग देश सकते हैं यहांपर जो है ना स्वमकादड की जो है आवाजे बहु HK जअधा अगर आप्प्रों को गर सुनार दे रहा हो गा तो एक रास्ते के बारे में जो बतला रहा था ना वह रास्त है वदर अपन नहीं चलेंगे और यह थोड़ा सा अंदेरा भी हो गया है ने तो इस तरफ के देवी देखेंगे घंव् हр i गूफ़ा है तो आप लोग अगर आना चाहते तो आप पहुंश सकते हैं इस जगह पर जिसरे कचारगरThe भूफ़ा के नाम से जानते हैं 32 बक्ते का पानी अगरा नहीं भर हुआ है ज्यादा लेकिन हमेसा पानी यहां पर हमेसा रहता है और पानी जो है बता है हलका फुलका जो है यहां पर बहर है आप लोगों को अगर नजर आ रहा होगा तो आप देख सकते हैं चल यह आगे बढ़ते हैं चलिया भी है यहां पर चलिया की जो है चहतने की आवाज भी आ रहा है तो गाइस मैं आये हुआ था कचालगार गुफा बहुती खुद सूरज जगह है और यहां महाराश्ट्रे बाउडर में पढ़ता है आप आते हैं तो दर्विक असाथ से आपको यह लगवाद देर से दोकनोड़ की डिस्टेंस पर पढ़ेगा आई होप इस उड़े को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना बहुत ज़ल मिलते हैं आप लोगों को नेस्टें वीडियो में